Hello Max study hack with MAHAK channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो होगा सब रूटीन पार्ट नंबर थ्री, जिसके अंदर हम विजुअल बेसिक से रिलेटेड सब रूटीन में जो भी टॉपिक्स आते हैं वो डिस्कस करेंगे। प्रीवियस वीडियोस में हम parameters of subroutine, subroutine का सिंटैक्स, उसकी डेफिनेशन सब थिंग कर चुके हैं। अब जो टॉपिक्स रहते हैं वो है एक तो कॉलिंग करना, किस तरह से हम कॉल कर सकते हैं सब रूटीन को, उससे एग्जिट कैसे कर सकते हैं, विद एन एग्जाम्पल हम यहाँ पर समझने जाने। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सब रूटीन। सबसे फर्स्टली जो थिंग्स हमें समझनी है आज की वीडियो में वो होगा calling subroutine. I hope कि आपने इसे प्रीवियस वीडियोस को देखा होगा, उसके अंदर हमने सिंटैक्स डिस्कस किया था सब रूटीन का, राइट। तो वह सिंटैक्स हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। जिस तरह से सिंटैक्स डिक्लेयर करने का है, जिस तरह से सब रूटीन बनाने का सिंटैक्स है, उसी तरह से कॉलिंग करने का भी सिंटैक्स है, ठीक है। कॉलिंग करने का भी सिंटैक्स टू, जिस तरह से सिंटैक्स के मेथड टू थे डिक्लेयर करने के, उस तरह से ही डिक्लेयर के साथ साथ अब कॉल करने के भी टू मेथड्स हैं। कौन से मेथड्स हैं? There are the two ways to calling a subroutine. दो तरीके हैं जिससे हम सब रूटीन को कहीं पर भी किसी प्रोसीजर में कॉल कर सकते हैं। सबसे फर्स्ट तरीका है कॉल कीवर्ड का यूज़ करो, सब रूटीन का नेम दो, ठीक है। क्या किया हमने? सबसे फर्स्ट कॉल कीवर्ड का यूज़ किया, फिर सब रूटीन का नेम दिया, फिर जितने भी नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स आपने पास करने हैं, जितने नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स आपने बनाए हैं सब रूटीन में, उतने नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट यहाँ से आप पास कर सकते हो, ठीक है। सेम ही है सेकंड वाले में आप क्या करोगे, अब देखिए सबसे फर्स्ट सेकंड और इसमें फर्स्ट एंड सेकंड में डिफरेंस क्या आ रहा है। सेकंड वाले में सिर्फ सब नेम है, सबका नेम, फिर argument one two three four arguments यहाँ पर भी हमने पास किए और सब रूटीन का नेम भी लिखा। बट यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड वाले मेथड में क्या डिफरेंस है? फर्स्ट वाले मेथड में एक तो कॉल कीवर्ड का यूज़ किया जा रहा है कॉल करने के लिए, राइट। किसका यूज़ किया जा रहा है? कॉल कीवर्ड का। और दूसरी बात, सबका नेम तो चलो ठीक है, सब रूटीन का नेम यहाँ पर है, लेकिन जब आप आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हो फर्स्ट वाले मेथड में, तो आपने ध्यान से देखिए कि वहाँ पर आप पैरेंथेसिस का यूज़ कर रहे हैं। पैरेंथेसिस में ब्रैकेट के अंदर आप आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हैं। लेकिन जो सेकंड मेथड है उसमें देखिए क्या है, सिर्फ सिंपल सा लिखा हुआ है सबका नेम, ठीक है, सब रूटीन का नेम, और बाद में argument one two three and N number of arguments, बिना पैरेंथेसिस के यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स को पास किया गया। अब ये तो है नहीं कि एक टाइप से चलेगा, अगर आप कॉल वाले मेथड का यूज़ करोगे तो वैसे भी चल सकता है, अगर आप सिंपल मेथड का यूज़ करोगे तो वैसे भी कॉल हो जाएगा सब रूटीन। तभी तो दोनों ही क्या है इसके मेथड्स हैं। देखिए यहाँ पर जो आज का ये सेकंड टॉपिक है which is exit sub statement. Exit sub statement में क्या होता है ये हम वैसे भी डिस्कस चुके हैं, नॉर्मली डिस्कशन हो चुका है इस टॉपिक का कि the exit sub is a keyword. ये जो एग्जिट सब आप यूज़ कर रहे हैं ये एक टाइप से कीवर्ड्स हैं which can cause immediate exit a sub procedure, जो आपको सब प्रोसीजर से यानी कि सब प्रोसीजर या फिर सब रूटीन से इमीडिएटली एग्जिट करने के लिए यूज़ किया जाता है। लाइक एक नंबर ऑफ थिंग्स चल रहा है, एक प्रोग्राम चल रहा है, उसके ten, ten number of lines हैं, फर्स्ट एग्जीक्यूट हो गया, सेकंड एग्जीक्यूट हो गया, थर्ड एग्जीक्यूट हो गया, जैसे वो फोर्थ नंबर पे आया वहाँ पर उसको एक कंडीशन दिखी, अगर ये कंडीशन ठीक है अगर ये सेटिस्फाई हो चुकी है आपकी कंडीशन जिस कारण से आप उस पर्टिकुलर subroutine को चला रहे थे, तो होगा क्या, यहीं के यहीं आप एग्जिट हो जाओगे। यहाँ पर आप फोर्थ नंबर पे लिख देंगे कि एग्जिट सब। इस तरह भी हो सकता है। एग्जिट सब और एंड सब में यही डिफरेंस आता है। एग्जिट सब का मीनिंग होता है कि आप इमीडिएटली वहाँ से एग्जिट हो रहे हैं, पूरा हुआ यानी कि पूरा टास्क परफॉर्म हुआ या नहीं हुआ subroutine का कोई मतलब ही नहीं, ठीक है। टेन नंबर ऑफ लाइन्स है, अगर फाइव लाइन पर भी आकर एग्जिट आता है ना स्टेटमेंट में एग्जिट होना है, तो वो वहीं से एग्जिट हो जाएगा इस कंडीशन को फुलफिल करके। उसको मीनिंग ही नहीं कि नेक्स्ट वाली फाइव लाइन्स को भी एग्जीक्यूट करना है। लेकिन जब बात आती है एंड सब की, एंड सब का मीनिंग ये है कि सब प्रोसीजर जो वो खत्म हो चुका है, इसलिए हम लास्ट में लिखेंगे एंड सब, ठीक। अब एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल भी बहुत सिंपल सा है, कोई इसके अंदर डिफिकल्ट बात नहीं है। पहले रे subroutine का देखिए, जो भी टॉपिक आपको एग्जाम में आता है ना, उसके लिए सबसे फर्स्ट थिंग आपको ये करनी है, खासकर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में अगर आपको कोई भी टॉपिक आता है, लाइक वेरिएबल टॉपिक आया, ठीक है, तो वेरिएबल टॉपिक के बारे में आपको जो बताया ना आपको वो सब लिखना है। ज़रूरी नहीं है कि वेरिएबल टॉपिक पे अगर ये पूछा गया ना टाइप ऑफ स्कोप, तो डायरेक्टली आप टाइप ऑफ स्कोप लिखेंगे, नहीं, आप टाइप ऑफ स्कोप के साथ साथ बाकी सब थिंग्स भी उसके अंदर ऐड करेंगे, जिससे एक अच्छा इंप्रेशन बनता है। सबसे फर्स्टली आप क्या ऐड करेंगे, सबसे फर्स्ट आप लिखेंगे उस वेरिएबल की डेफिनेशंस, वेरिएबल के साथ जो रूल्स होते हैं उसके नेम को डिफाइन करने के लिए वो लिख सकते हैं। फिर वेरिएबल को डिक्लेयर करने का सिंटेक्स बताइए थोड़ा सा एक लाइन में, ठीक है। फिर उसको यूज़ करने का सिंटेक्स बताइए कि इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। प्रोग्राम जी उस टाइम आप ना लिखिए, क्वेश्चन क्या था, लाइन स्कोप बताने में वेरिएबल के, तो वेरिएबल के स्कोप स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है, कि थ्री टाइप्स होते हैं स्कोप के, फर्स्ट सेकंड थर्ड, और उनके बारे में बता दिया थोड़ा सा, ठीक है। और लास्ट में एक स्मॉल प्रोग्राम ही क्यों ना हो, वेरिएबल को यूज़ करके सिर्फ इतना ही क्यों ना हो कि ए हमने एक वेरिएबल लिया, उसके अंदर वैल्यू एंटर करवा के उसकी वैल्यू को ही प्रिंट करवा दिया, अगर सिर्फ इतना सा काम भी हो ना तब भी उसे करें। सिर्फ एक छोटा सा प्रोग्राम ही तो लिखना है। आप इतनी लैंग्वेज पढ़ रहे हैं, पूरी की पूरी आपने वो लैंग्वेज कंप्लीट कर दी, अगर आप वेरिएबल तक पहुँचे तो ऑब्वियस उसका प्रोग्राम भी किया होगा, राइट। तो एक छोटा सा प्रोग्राम लिखने में कुछ नहीं जाता। इससे क्या होगा, आपको एक तो कंटेंट मिलेगा लिखने का, एग्जामिनर को लगेगा कि हाँ लिखने का इसको मेथड पता है, किस तरह से यूज़ किया जाता है, किस तरह से एग्जाम में अटैम्प्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऐसे ही होगा, जैसे आपके पास subroutine आता है तो जिस तरह से आपको इस नोट्स में बढ़ाया गया है, सबसे फर्स्ट आप उसकी डेफिनेशन लिखिए, सिंटेक्स लिखिए, सिंटेक्स को आगे डिफाइन कीजिए, अगर उसके अंदर कुछ ऐसे मेथड्स हैं या ऐसे कीवर्ड्स यूज़ किए गए हैं जो शायद डिफरेंट है बाकी सबसे, तो उसको अच्छे से डिफाइन कीजिए, ठीक है। डिफाइन करने के बाद सिंटेक्स बताइए, हम subroutine कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं, कैसे कॉल कर सकते हैं। फिर एक्सेट सब वाले स्टेटमेंट आप डालना चाहे तो डालिए, नहीं डालना चाहे तो इस स्टेटमेंट को आप स्किप भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं, बट एग्जाम्पल ज़रूर लिखना, ठीक है, एग्जाम्पल ज़रूर लिखना। एग्जाम्पल समझते हैं हम सबसे पहले। यहाँ पर है कि डिम ए एज इंटीजर, यानी कि आपने ए नाम से एक वेरिएबल बनाया जिसका डेटा टाइप है इंटीजर, और ये किस लेवल का है, प्रोसीजरल लेवल का, इसलिए यहाँ पर हमने क्या यूज़ किया, dim keyword. Dim a as integer, इसका मीनिंग ही क्या है कि ए नाम से एक वेरिएबल है जो इंटीजर टाइप का है और प्रोसीजर लेवल का है।
प्राइवेट सब कमांड के क्लिक इवेंट, राइट। अब ये देखिए इस लाइन में एक लाइन प्रूव होती है क्या, जो हमने डेफिनेशन में पढ़ा था इसके अंदर, उसमें क्या लिखा गया था कि जहाँ कहीं पर भी इवेंट प्रोसीजर्स यूज़ किए जाएंगे विजुअल बेसिक में, वहाँ वहाँ पर सब कमांड का, सब रूटीन का यूज़ होगा। ठीक है, all the event procedures in Visual Basic are coded as subroutine. कोई भी इवेंट प्रोसीजर जो विजुअल बेसिक में बनाया गया है, अगर आप उसका यूज़ करेंगे तो वहाँ पर आप सब रूटीन बना रहे होंगे। ठीक है, तो प्राइवेट सब कमांड के क्लिक इवेंट पर हम यहाँ पर काम करेंगे। करेंगे क्या, ये देखिए यहाँ पर डायरेक्टली आपने सब रूटीन का नेम लिखकर छोड़ दिया, ना कोई आर्गुमेंट पास किया, ना ही कॉल कीवर्ड का, ना ही कॉल कीवर्ड आपने पास किया। ये देखिए सिंपल आपने क्या लिखा, क्यूब। क्यूब क्या है, सब रूटीन का नेम। यहाँ पर जाकर एंड सब कर दिया। अब हम क्या करेंगे, खाली क्यूब लिखने से उसको पता लग जाएगा? नहीं लगेगा। उसको सिर्फ इतना पता है अगर क्यूब इस पूरे फंक्शन में कहीं होगा तो मैं उसे कॉल कर दूंगा। बट अब तक तो कोई फंक्शन नहीं आया, तो हमें फंक्शन बनाना पड़ेगा, वो सब रूटीन बनाना होगा। सब रूटीन कैसे बनाएंगे, सिंटेक्स का यूज़ करके। सबसे फर्स्ट हम क्या लिखते हैं, सब रूटीन का नेम। अगर प्राइवेट, प्रोटेक्टेड, पब्लिक वगैरह कुछ यूज़ करना चाहते हैं तो करिए, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हैं। फर्स्ट वाले सिंटेक्स को यूज़ कर रहे हैं हम यहाँ पर। यहाँ पर हमने क्या किया है, सब रूटीन बनाने के लिए सब कीवर्ड का यूज़ किया है। फिर सब रूटीन का नेम दिया क्यूब। फिर डिम सी एज इंटीजर एक वेरिएबल डिक्लेयर किया इंटीजर टाइप का, जो इस प्रोसीजर तक ही रहेगा। ए के अंदर क्या किया हमने, इनपुट बॉक्स से एक प्रॉम्प्ट विजिबल करवाया किसको, यूज़र को। यूज़र ने एक वैल्यू एंटर करी जो किसको मिल गई, ए को। फिर ये जो वैल्यू होगी जब हम क्यूब करेंगे इस पर्टिकुलर वैल्यू का, लाइक आपने पूछा कि किस वाली वैल्यू का क्यूब करवाना है, तो उसने दे दिया टू का क्यूब करवाना है। तो अब जो टू है वो किस में चला गया, ए में। फिर क्यूब निकालना पड़ेगा, यही तो हमारा मेन मोटिव है। तो हमने एक वेरिएबल बनाया है यहाँ सी, इसके अंदर हम रिजल्ट स्टोर करेंगे। C is equals to A cube, यानी कि two multiply two multiply two, यानी कि एट। अब जो ये एट होगा वो कहाँ स्टोर हो जाएगा, सी में। टेक्स्ट वन डॉट टेक्स्ट में क्या वैल्यू शो होनी चाहिए, सी। और यहाँ पर हो गया एंड सब। यहाँ से सब प्रोसीजर बनाया, यहाँ पर एंड कर दिया और इधर आपने सब प्रोसीजर कॉल कर दिया। ठीक है, तो स्टूडेंट्स यही था हमारा आज का टॉपिक। आज हमने डिस्कस किया calling subroutine and sub exit function plus example. I hope कि टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी डाउट आता है then आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए then like share subscribe करना, कमेंट करना ना भूलें। आपने सब्सक्राइब कर दिया तो अपने फैमिली में अपने फ्रेंड से सब्सक्राइब करवा सकते हैं। Thanks for watching my video.
हमारे channel Study Hack with Mahak को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।